नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। सूर्य ग्रहण पर करें ये काम, प्यार करेगा सारी जिंदगी गुलामी आपकी। चारों तरफ से मिलेगा प्यार ही प्यार, बिछड़ी मोहब्बत होगी कदमों में आपके। अगर आप किसी से बेइंतहा मोहब्बत करते हैं, किसी को दिलो जान से ज़्यादा प्यार करते हैं, तो आप इस सूर्य ग्रहण पर ये एक काम कर दो, प्यार आपको मिलकर ही रहेगा। चाहे वह कितना भी घमंडी, कितना भी चालाक क्यों ना हो, वह आपकी गुलामी करेगा। दोस्तों, इस सूर्य ग्रहण की कुछ खास बातों के बारे में बताते हैं। साल का पहला सूर्य ग्रहण 30 अप्रैल को लगने जा रहा है। यह एक आंशिक सूर्य ग्रहण होगा। आंशिक सूर्य ग्रहण उसे कहते हैं जब चंद्रमा, सूर्य और पृथ्वी के बीच कुछ इस तरह आ जाता है कि सूर्य का कुछ हिस्सा पृथ्वी से नजर नहीं आता, वह एक अंश के रूप में दिखाई देता है, यानी कि एक टुकड़े के रूप में दिखाई देता है, उसे कहते हैं आंशिक सूर्य ग्रहण। इस ग्रहण का मुख्य असर प्यार करने वालों पर पड़ने जा रहा है। यह ग्रहण 30 अप्रैल को मध्य रात्रि बारह बज के पंद्रह मिनट से शुरू होगा और सुबह चार बजकर सात मिनट तक रहेगा। इसी बीच हम अपनी सारी मिन्नतें पूरी कर सकते हैं। हम जो मांगेंगे वो हमको मिलेगा, चाहे वह प्यार हो, चाहे वह घर की दिक्कतों से रिलेटेड कोई भी समस्या हो, जैसे घर में धन नहीं रुकता, घर में नकारात्मकता रहती है, लड़ाई झगड़े रहते हैं, तो हमें इसके लिए कुछ उपायों की ज़रूरत होगी। अगर इस बीच हम ये उपाय कर देते हैं तो हमारी सारी दिक्कतें दूर हो जाएंगी। यह ग्रहण दक्षिण अमेरिका का दक्षिण पश्चिम भाग, प्रशांत महासागर, अटलांटिक और अंटार्कटिका में दिखाई देगा। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि ग्रहों का हमारे जीवन में काफ़ी असर दिखाई देता है और हमारे जीवन में काफ़ी समस्याओं का सामना करना भी पड़ता है। तो दोस्तों, सूर्य सभी ग्रहों का राजा होता है, पिता और आत्मा का कारक होता है। इससे हम जो भी मांगते हैं वो हमें अवश्य ही मिलता है। सूर्य ग्रहण की स्थिति को शुभ नहीं माना जाता। ऐसा माना जाता है कि जब सूर्य ग्रहण पड़ता है तो सूर्य पीड़ित होता है, उसे काफ़ी पीड़ा होती है। तो इसलिए दोस्तों, हमें कोई भी ऐसा कार्य नहीं करना चाहिए जिससे कि ग्रहों पर असर पड़े, जैसे कि सब्जी काटना, खाना पकाना या किसी धारदार हथियार से कोई भी चीज़ काटना जिससे कि ग्रहों पर असर पड़े। हम अपने मन से कुछ भी कह दें तो वो हमें अवश्य ही मिल जाता है। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि इस सूर्य ग्रहण पर आपको आपका प्यार कैसे मिल जाएगा। इससे पहले दोस्तों, वीडियो को लाइक अवश्य कर दें और अगर आप हमारे YouTube channel पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें ताकि ऐसा ही ज्ञान आपको हमारे चैनल के माध्यम से सबसे पहले प्राप्त हो सके। दोस्तों, अगर आप भी भगवान श्री कृष्ण के सच्चे भक्त हैं तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे जय श्री कृष्णा अवश्य लिख दें ताकि आपकी हर मनोकामना पूरी हो। बढ़ते हैं वीडियो की ओर और बताते हैं कि आपने क्या करना है। इससे पहले दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि आप इस दिन कोई भी कार्य नहीं करें, यानी कि इस समय जिस समय ग्रहण लगे, और ना ही किसी गलत मकसद के लिए आप इस विधि का प्रयोग करें, क्योंकि ऐसा करने से आपका उल्टा नुकसान हो सकता है। आप अपने सच्चे मन और सच्चे प्यार के लिए ही ये विधि करें। दोस्तों, अगर आपका प्यार आपसे रूठ गया है, आपसे बात नहीं करता, या आप किसी से प्यार करते हैं लेकिन वो आपसे प्यार नहीं करता, तो आपको रात्रि बारह बज के पंद्रह मिनट पर जब सूर्य ग्रहण तीस अप्रैल को लगेगा तो ये एक काम करना होगा। थोड़ी सी हल्दी ले लें और थोड़ा सा पीला कपड़ा, उस हल्दी को उस पीले कपड़े में डाल दें और थोड़े से गेहूं के दाने या चावल के दाने उसमें डाल दें। और मेरे दोस्तों, थोड़ा सा हो सके तो सिंदूर भी इसमें मिला दें और दो तीन बूंद शहद डाल दें। फिर इस पोटली को अपने हाथ में रखकर अपने प्यार या आप जो मांगना चाहते हैं, चाहे वह प्यार हो, चाहे वह घर से रिलेटेड कोई समस्या हो, या आपकी नौकरी में या आपकी धन में बरकत नहीं होती हो, तो आप इसी पोटली को हाथ में रख के आप सात बार उस चीज़ का नाम बोल करके इस पोटली पर फूंक मार दें। और इसी बीच आपको यह अपने ही घर में मेन द्वार के ऊपर बालकनी या आप छत पर किसी कोने में जाकर रख दें। दोस्तों, जैसे ही यह ग्रहण खत्म होगा वैसे ही आपकी सारी समस्याओं का समाधान हो जाएगा। जब सुबह हो, यानी कि अगले दिन सुबह को आप इस पोटली को ले जाकर किसी साफ बहते पानी में प्रवाहित कर दें और उस समय भी आप वही फल मांगें जो आपने रात में यह क्रिया करते समय मांगा था। दोस्तों, आपकी हर इच्छा पूरी हो जाएगी। आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, राधे राधे।